Hello everyone, welcome back to my YouTube channel the literature talks and I hope आप सब लोग ठीक होंगे। सो, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं alice walker की novel the color purple के बारे में। तो सबसे पहले हम alice walker के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो alice walker जो है फोर्थ फरवरी 1944 में बॉर्न हुए थे और इनकी फैमिली जो थी बहुत ही बड़ी फैमिली थी। Willie Lee and Minnie Lou Grant के यहाँ पे बॉर्न हुए थे ये। और इनके आठ भाई बहन थे, लाइक ये एट सिबलिंग्स थे, जिनमें से alice walker alice walker जो थे वो यंगेस्ट। alice walker ने अपनी ग्रेजुएशन 1965 में कंप्लीट करी थी और उसी के बाद उन्होंने राइटिंग शुरू करी थी, लाइक नॉवेल्स लिखना शुरू करा था। तो Color Purple जो है ये 1982 में पब्लिश की गई थी और बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल रही थी कि इसे बहुत सारे अवार्ड्स मिले थे, जैसे कि Pulitzer Prize मिला था फॉर फिक्शन इन 1983 और 1985 में एक ऑस्कर विनिंग फिल्म भी बनाई गई थी इसके ऊपर, जो डायरेक्ट की थी स्टीवन स्पिलबर्ग। तो अब हम बात करते हैं Color Purple के प्लॉट के बारे में, समरी के बारे में बात करते हैं। तो ये जो बुक है, ये जो नॉवल है, ओपन होती है एक यंग लड़की है जिसका नाम सिली है और ये गॉड को एड्रेस कर रही है, गॉड को लेटर्स लिख रही है अपने फियर्स के बारे में जो इसे फ्यूचर को लेकर है। जो ये लड़की है इसके साथ न्यूमरस ऑफ टाइम्स रेप हो चुका है, जो इसके ही अनबायोलॉजिकल फादर ने किया है, जो इसकी मदर को मारता भी है और इसकी बहन के लिए ये बहुत ज़्यादा डरती है, इसकी सिस्टर की लाइफ के लिए, जिसका नाम नेटी। और उसकी मदर ने दोनों ने एक ही टाइम बर्थ दिया इसके अनबायोलॉजिकल फादर के बच्चों को, एंड उसने इमिडिएटली उसके मदर के बेबीज़ को मार दिया और उसके, उसके और सैली के बच्चों को बेच दिया। कुछ टाइम बाद वो सैली को भी बेच देता है एक ओल्डर विडो मैन को, जिसके चार बच्चे होते हैं, जिसका नाम होता है मिस्टर एल्बर्ट डैश। और जो ये मिस्टर डैश है ये उसे मारता है, पीटता है, उसे फोर्स करता है, उसे टॉन्ट करता है और उससे काम करवाता है, उसे फोर्स करके उससे खाना बनवाता है और उसके घर में जो उसके चार बच्चे हैं उन्हें संभालने के लिए फोर्स करता है। अब मीनवाइल मिस्टर डैश जो है उसे नेटी पसंद आ जाती है, उस पर वो लस्ट करता है और जब नेटी को ये पता लगता है तो वो मिस्टर डैश के यहाँ से भाग जाती है। अब जैसे जैसे सैली की मिस्टर डैश के साथ लाइफ प्रोग्रेस करती है तो उसके चिल्ड्रन जो हैं, जो मिस्टर डैश के चिल्ड्रन हैं वो बड़े होते हैं। उसका बड़े बेटे का नाम होता है हार्पो, जो कि एक यंग लड़की जिसका नाम सोफिया होता है उसके साथ वो एक सोफिया नाम की लड़की के साथ लव अफेयर में आ जाता है और वो अपनी फैमिली को उससे इंट्रोड्यूस करवाता है और सोफिया पहले से ही प्रेग्नेंट होती है। सोफिया अपनी सिस्टर ओडिशा के साथ रहती है और कुछ टाइम में सोफिया और हार्पो मैरी कर लेते हैं और वो दोनों सैली और मिस्टर डैश के नेबर्स बन जाते हैं। कुछ टाइम बाद सैली और सोफिया की फ्रेंडशिप हो जाती है और वो बहुत अच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं। सैली जो है वो अपने लेटर्स लिखना कंटिन्यू रखती है, वो अपने लेटर्स गॉड को लिखती है और वो अपने लेटर्स नेटी को लिखती है। नेटी उसकी बहन जो मिस्टर डैश के यहाँ से भाग जाती है और वो उन लेटर्स में अपनी मिजरेबल लाइफ एक्सप्लेन करती है मिस्टर डैश के साथ और वो होप करती है कि वो बहुत जल्द नेटी से दोबारा मिलेगी। सडनली मिस्टर डैश जो है अपने मिस्ट्रेस को घर पे ले आता है। मिस्टर डैश अपनी मिस्ट्रेस शग एवरी को अपने घर ले आता है क्योंकि उसे एक बहुत बुरी डिसीज़ हुई होती है और उसके पास कोई और जगह नहीं होती जाने की, कोई उसका ध्यान नहीं रख सकता। तो सैली जो है वो बहुत जल्द उससे अट्रैक्टेड हो जाती है एक सिंगर से। शग एवरी जो है वो एक सिंगर होती है, तो वो उससे अट्रैक्टेड हो जाती है, उसके साथ बातें करती है, उसे नहलाती है, खाना खिलाती है, उसके साथ मतलब उसका केयर कर रही होती है, तो वो उससे अट्रैक्ट अट्रैक्ट हो जाती है और कुछ टाइम बाद वो दोनों क्लोज फ्रेंड्स बन जाते हैं। और हार्पो और सोफिया की मैरिड लाइफ में सोफिया जो है वो उससे बोर हो जाती है और वो हार्पो और उनके चार बच्चों को छोड़कर अपनी सिस्टर के साथ रहने चली जाती है। हार्पो जो है वो अकेले रहना सीख जाता है और हार्पो अपने घर में एक जूक पॉइंट बनाता है, यानी कि एक क्लब या बार सा जगह बनाता है। वहाँ पर शग एवरी जो है गाने गाती है और उनके लिए काम लेकर आती है, लाइक कस्टमर्स लेकर आती है ताकि वो पैसे बना सकें। सैली और शक जो हैं वो क्लोज फ्रेंड्स रहना कंटिन्यू करते हैं और अपनी सेक्सुअलिटी, लाइफ, लव, फैमिली इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं। शाम को हरपो के यहाँ पर सोफिया जो है वो अपने न्यू बॉयफ्रेंड के साथ आती है और हरपो भी अपनी न्यू गर्लफ्रेंड स्क्विक को लेकर आता है। वहाँ पे सब मिलते हैं, रीयूनाइट करते हैं और डांस करते करते सोफिया जो है वो स्क्विक को मुक्का मार देती है और उसके दांत तोड़ देती है और वहाँ से भाग जाती है। और कुछ टाइम बाद उन्हें पता लगता है कि सोफिया जो है वो मेयर की वाइफ के साथ एक आर्ग्यूमेंट में आ गई थी उस रात को और उसने मेयर को पंच कर दिया था, जिसके बाद से वो जेल में है। उसकी आ, सोफिया की फैमिली उसे हेल्प करने की कोशिश करती है लेकिन वो हेल्प नहीं लेती। शक और सैली जो हैं वो लव में फॉल कर जाते हैं और शक सैली को उसकी बॉडी के बारे में, फेमिनिटी और सेक्सुअलिटी के बारे में चीज़ें बताती है, एक्सप्लोर करवाती है। फिर वो डिस्कवर करते हैं कि मिस्टर डैश जो है बहुत टाइम से नेटी के लेटर्स जो वो सैली को लिख रही थी उन्हें छिपा रहा है। तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करती है और वॉयलेंट फीलिंग्स उसके लिए रखती है अपने हार्ट में। और जब वो लेटर्स पढ़ना शुरू करते हैं नेटी के तो उन्हें पता चलता है कि उसकी लाइफ बहुत ही एडवेंचरस और न्यू हो गई है। जब वो सालों पहले मिस्टर एल्बर्ट के यहाँ से भाग कर गई थी तो दो लोग उसे मिले थे जिनका नाम था कोरिन और सैमुअल। उन वो दोनों जो थे वो क्रिश्चियन मिशनरीज थे और उन्होंने नेटी को अपने साथ रहने की परमिशन दी थी। उन दोनों मिशनरीज ने दो बच्चे अडॉप्ट किए थे जिनका नाम था एडम एंड ओलिवा। और ये पता चलता है कि एडम एंड ओलिवा जो हैं वो सैली के बायोलॉजिकल चिल्ड्रन हैं, जिन्हें उसके फादर ने, अनबायोलॉजिकल फादर ने उनके बर्थ के टाइम पर उन्हें बेच दिया था। और ये दोनों जो बच्चे हैं ये इंग्लैंड और एशिया में ट्रैवल करते हैं और वहाँ पर लोगों को पढ़ाते हैं और हेल्प करते हैं। ये अफ्रीका में रहते हैं और वहाँ के ओलिंका विलेज के हैं। वहाँ पे उन्होंने उन्हें कुछ टाइम बाद कोरिन जो है वो बहुत ही ज़्यादा बीमार हो जाती है और उसकी डेथ हो जाती है। और कुछ टाइम के बाद नेटी और सैमुअल जो है वो एक दूसरे के प्यार में पागल हो जाते हैं और उसके बाद वो शादी कर लेते हैं, लेकिन उन्हें अपनी पोस्ट अफ्रीका से छोड़नी पड़ती है। और एट दिस पॉइंट वो ये डिसाइड करते हैं कि वो नेटी की फैमिली के पास वापस जाएंगे, यानी कि सैली के पास जाएंगे। एडम और ओलिवर जो है वो अडल्ट्स हो गए हैं और एडम जो है एक अफ्रीकन गर्ल जिसका नाम ताशी है उसके प्यार में पड़ जाता है और कुछ टाइम बाद वो उससे शादी कर लेता है और अमेरिका ले आता है। शक सैली को लेकर एल्बर्ट यानी कि मिस्टर डैश के यहाँ से चली जाती है और सैली जो है अब वो बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि वो अपने ब्यूटीफुल हाउस में अपनी बिलव्ड शक के साथ रहती है और उसने एक न्यू बिजनेस शुरू करा है पैंट्स बनाने का जिसका नाम है फोक पैंट्स अनलिमिटेड। और अब उसे ये रियलाइज़ भी होता है, यानी कि उसे पता चलता है कि उसका जो क्रूअल अनबायोलॉजिकल फादर है वो मर चुका है और उसका जो ओल्ड हाउस है वो शैली सैली के लिए छोड़ के गया है। अब अनफॉर्चुनेटली मिस्टर एल्बर्ट जो है वो मतलब मिस्टर डैश वो सैली को एक लेटर देता है जो कि नेटी ने भेजा होता है और वो स्टेट करता है कि उसकी फैमिली जो है वो जिस शिप में आ रही थी वो शिप संक कर चुकी है और सैली को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, मिजरेबल फील करती है, वो बिल्कुल अलोन फील करती है। और वो जब अपना न्यू हाउस फिक्स कर रही होती है तो शक उसे इन्फॉर्म करती है कि अब वो किसी और से प्यार करती है और वो उसको छोड़कर छः महीने के लिए उस यंग इंसान के साथ अफेयर करने जा रही है। सैली जो है वो बहुत ज़्यादा ब्रोकन हार्ट फील करती है क्योंकि उसके साथ उसके पास दो दो लॉसेज हो जाते हैं और वो अपना जो ये मीन टाइम है मिस्टर डैश के साथ स्पेंड करती है और वो रियलाइज़ करती है कि मिस्टर डैश जो है वो ग्रोन अप हो चुका है, चेंज हो चुका है और वो रिलीजन में मांगने लगा है और बहुत ही ज़्यादा बियरेबल है एज अ कंपेनियन। अब कुछ टाइम बाद शक जो है वो सैली के पास वापस आ जाती है उससे उसका प्यार लेने और नेटी भी उनके बच्चों के साथ वहाँ पर पहुँच जाती है सैली के पास। अब सैली की लाइफ जो है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है क्योंकि उसकी फैमिली जो है वो यूनाइट हो चुकी है, रीयूनाइट हो चुकी है इतने सालों के सेपरेशन के बाद।
अब हम इस नॉवल के Major Characters के बारे में बात करते हैं। इसमें आठ से दस Major Characters हैं। सबसे पहली है सेली। सेली जो है एक यंग गर्ल है जिसके अनबायोलॉजिकल फादर उसे रेप करते हैं और उसके बच्चों को बेच देते हैं फोर्सफुली। उसे बताया जाता है कि वो डम है, यूजलेस है और अगली है और उसके फादर उसकी फोर्सफुली मिस्टर डैश से मैरिज करवा देते हैं, जो कि एक मच ओल्डर मैन है जिसके चार बच्चे हैं उसकी प्रीवियस मैरिज से। सैली जो है मिस्टर डैश से शादी कर लेती है और उसके बच्चों को बड़ा करती है, जो बाद में उसके फ्रेंड्स बन जाते हैं। और थ्रू आउट हर लाइफ वो नेटी को और गॉड को लेटर्स लिखती है और प्रे करती है कि वो एक दिन नेटी से दोबारा ज़रूर मिलेगी। सैली जो है शग एवरी में के प्यार में पड़ जाती है, जो कि मिस्टर एल्बर्ट की मिस्ट्रेस होती है, और शग उसे काफ़ी सारी चीज़ें उसके बारे में सिखाती है। और जब शग और सैली मेम्फिस शिफ्ट हो जाते हैं मिस्टर एल्बर्ट को अबैंडन करके, तो वो अपनी एक ओन क्लोथिंग कंपनी शुरू करती है जिसका नाम होता है फॉक पैंट्स। और सैली को पता चलता है कि उसके अनबायोलॉजिकल फादर जो है वो मर गए हैं, तो वो उसे अपना ओल्ड होम छोड़ के गए हैं और वो अपने ओल्ड होम में रिटर्न करती है शग, नेटी और उसके बच्चों का वेट करती हुई, ताकि वो एक फैमिली की तरह वहाँ रह सके। नेक्स्ट कैरेक्टर है नेटी। नेटी जो है सैली की यंगर सिस्टर है, बहुत ब्राइट, अट्रैक्टिव और स्ट्रॉन्ग है और वो मिस्टर डैश के यहाँ से भाग जाती है क्योंकि मिस्टर डैश उसका फ़ायदा उठाना चाहता है। और वो वहाँ से भागकर एक मिशनरी कपल के साथ रहने लगती है जिनका नाम होता है कॉरिन और सैम्यूल, जो बाद में इंग्लैंड छोड़ देते हैं और अफ्रीका जाते हैं जहाँ पे वो रहते हैं, पढ़ाते हैं और चीज़ें सीखते हैं। कोरिन और सैम्यूल जो बच्चे अडॉप्ट करते हैं वो सैली के बायोलॉजिकल चिल्ड्रन होते हैं जिनका नाम ओलिव और ओलिविया एंड एडम होता है। नेटी जो है अपनी थ्रू आउट लाइफ वो सैली को लेटर्स लिखती रहती है और उसे बताती रहती है और रियूनियन के लिए रियूनियन करना चाहती है उसके साथ। और कुछ टाइम बाद कोरिन की डेथ के कुछ टाइम बाद सेल, नेटी जो है वो सैम्यूल के साथ मैरिज कर लेती है क्योंकि वो उसे लव करती है एक स्मॉल सेरेमनी में इंग्लैंड में, और फिर उसके बाद वो अफ्रीका छोड़ देते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है ही, यानी कि नेटी और सैली के अनबायोलॉजिकल फादर। नेटी और सैली जो है वो उसे पूरी नॉवल में ही ही बुलाते हैं क्योंकि इसका कोई नाम नहीं दिया गया। और ये बताया जाता है कि ये जो ही है ये उनको पीटता है, उनके साथ रेप करता है, उन्हें थ्रेटन करता है और विद फोर्स वो सैली को इम्प्रेग्नेंट कर देता है दो बार और उसके बेबीज़ को बेच देता है या फॉरेस्ट में फेंक आता है या उन्हें मार देता है।
और उसके बाद वो एक यंग वुमन के साथ शादी कर लेता है जिसका नाम डेजी होता है और उसको भी मिसट्रीट करता है। और बुक के एंड में सेली को ये पता लगता है कि वो उसका अनबायोलॉजिकल फादर है। अब नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है मिस्टर डैश यानी कि एल्बर्ट। मिस्टर डैश जो है उसे कोई सरनेम नहीं दिया गया through out the book and सिर्फ उसके फर्स्ट नेम से उसे बुलाया गया यानी कि एल्बर्ट, और एल्बर्ट सिर्फ उसे शग एवरी बुलाती थी। ये एक बहुत ही क्रूअल मैन है, ये सेली को मारता है, उसे फोर्स करता है काम करवाने के लिए और अपनी मिस्ट्रेस के साथ प्ले करता है। हाउएवर जैसे जैसे ये बुढ़ा होता जाता है ये अपनी लाइफ में लोगों को खो देता है और रिलीजन और काइंडनेस की इम्पोर्टेंस को डिस्कवर करता है। नेक्स्ट है शग एवरी। शग एवरी जो है ये एग्जॉटिक सिंगर है, एंटरटेनर है, जो सेली और मिस्टर डैश दोनों का हार्ट स्टील कर लेती है और ये नाइट क्लब में एक्ट्स परफॉर्म करती है। इसे क्वीन बी भी कहा जाता है और इसकी बहुत ज़्यादा सिंगिंग और ड्रिंकिंग में रेपुटेशन होती है। और जो ये शग एवरी है ये middle of the novel ill हो जाती है और मिस्टर डैश इसको अपने घर ले आता है और वहाँ पर ये और सेली एक दूसरे के प्यार में गिर जाते हैं। ये सेली को भी सारी चीज़ें सिखाती है उसकी लव लाइफ और बॉडी के बारे में। दो ये बहुत सारे लोगों के साथ घूम रही है, सो रही है, but she has all her heart to Celie. अब हम हार्पो के बारे में बात करते हैं। हार्पो जो है वो मिस्टर डैश का एल्डेस्ट सन है और ये स्ट्रॉन्ग नहीं है, इंडिपेंडेंट है, मतलब ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, इंडिपेंडेंट है और मैनली है अदर बॉयज़ की तरह। ये सोचता है और एक्ट करता है अपने हार्ट से और ये एक लड़की जिसका नाम सोफिया है उसके प्यार में पड़ जाता है और बाद में उससे शादी कर लेता है और सेली और मिस्टर डैश के घर के पास ही रहता है। इनके चार बच्चे होते हैं एंड सोफिया इसे छोड़कर चली जाती है। फिर उसके बाद ये अकेले रहना सीख लेता है, बट इवेंचुअली इसकी एक गर्लफ्रेंड हो जाती है जिसका नाम होता है स्क्वीक और ये अपने घर में एक नाइट स्पॉट भी ओपन करता है जहाँ पर शग एवरी जो है वो सिंगिंग करने आती है। सोफिया बटलर जो कि मिस्टर हार्पो की वाइफ होती है, robust youthful pregnant fifteen year old girl है ये, आउटस्पोकन है, इंडिपेंडेंट है, स्ट्रॉन्ग है और ये इसके हार्पो के साथ चार बच्चे होते हैं और उसके बाद ये हार्पो को छोड़कर चली जाती है और काफ़ी टाइम बाद वो घर वापस आती है अपने न्यू बॉयफ्रेंड के साथ और हार्पो की न्यू गर्लफ्रेंड को ये पंच करती है और उसके बाद मेयर के साथ भी एक फ़ाइट ले लेती है जिसकी वजह से ये नियरली एट इयर्स जेल में स्पेंड करती है।
नेक्स्ट है स्क्वीक यानी कि मैरी एग्नेस। मैरी एग्नेस या स्क्वीक जो है हार्पो की गर्लफ्रेंड होती है सोफिया के चले जाने के बाद। ये क्वाइट है, ओबीडिएंट है और वो सब चीज़ें करती है जो हार्पो इसको बोलता है करने के लिए, और सोफिया के बिल्कुल अपोजिट है ये। अब माइनर करेक्टर्स में हम ओलिविया और एडम की बात कर लेते हैं। ओलिविया जो है वो सेली की बायोलॉजिकल डॉटर है जो उसके स्टेप फादर की वजह से हुई, और क्रिश्चियन मिशनरीज कोरिन और सैमुअल ने इसे अडॉप्ट किया था जिन्होंने अफ्रीका में इसे रेस किया, और नेटी ने भी हेल्प की उनकी ओलिविया को रेज करने में, और नेटी ओलिविया को अपने ही बच्चे की तरह मानती है। एडम जो है ये सेकंड चाइल्ड है उसके अनबायोलॉजिकल फादर से, जो जिसे भी बेच दिया था उसके फादर ने, और कोरिन और सैमुअल ने ही इसे भी अडॉप्ट किया और इसे भी अफ्रीका में रेस किया। एडम जो है बहुत स्ट्रॉन्ग और हेल्दी बॉय है जो अफ्रीकन वुमेन टाशी के साथ लव करता है और बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज और एंग्री रहता है अफ्रीकन सेरेमोनियल ट्रेडिशंस की वजह से, और वो उस लड़की को इतना ज़्यादा प्यार करता है कि वो सेम फेशियल स्कारिंग्स करवाता है अपने फेस पर ताकि वो लुक अलाइक लगे एज अ मैरिड कपल।
आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा, और अगर समझ आया है तो don't forget to subscribe, share and like. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।